सो हेलो दोस्तों, welcome back to my new vlog. तो दोस्तों इस व्लॉग के अंदर मैं अपने को बोर्ड्स प्रिपरेशन दिखाने वाला हूँ जो कि तीन से चार महीने ही बचे हुए हैं एंड मैं कैसे प्रिपेयर कर रहा हूँ, सो इसी व्लॉग को पूरा एंड तक देखना। तो चलो यार अपनी स्टडी स्टार्ट करते हैं। दोस्तों मैं अभी कर रहा था अपना जो प्रिंट कल्चर वाला लेक्चर है, मैं उसको ले रहा था एंड I guess कि ये लेक्चर फाइव था, अ, मतलब एट या नाइन लेक्चर्स थे, उसमें से लेक्चर फाइव में देख रहा था। एंड यहाँ पर मेरा जो प्रिंट कल्चर है वही मतलब अभी चैप्टर बचा था हिस्ट्री के अंदर, तो because last chapter है प्रिंट कल्चर, क्योंकि जो मेकिंग ऑफ ग्लोबल वर्ल्ड है उसमें मैक्सिमम चीज़ें तो कट ही चुकी है। एंड इसीलिए मतलब दोस्तों मैंने ना एक प्लान बनाया है लाइक बोर्ड स्ट्रैटेजी के लिए, कि मैंने सोचा है कि मैं जैसे ही मेरा सिलेबस हो जाएगा, अब मैं आपको बताता हूँ मेरा क्या क्या बचा है। मेरा जैसे हिस्ट्री बचा हुआ है, मेरा इंग्लिश हिंदी थोड़ा थोड़ा बचा हुआ है, मतलब इंग्लिश हिंदी में क्या ही करना होता है, समरी ही है, so it is very easy. And फिर हम आगे देखते हैं अपना जो इको है, इको भी मेरा कंप्लीट है, ज्योग्राफी में कंप्लीट मान सकता हूँ, बट हाँ रिवीजन बचा है। फिर वहाँ पे ही मेरा जो एस एस टी मतलब सिविक्स आ जाता है, सिविक्स का भी मेरे सारे लेक्चर्स हो चुके हैं, बस अब मेरा लर्निंग रह रहा है, मतलब लर्निंग भी साथ साथ कर रहा हूँ बट रिवीजन मैं करते रह रहा हूँ कि मतलब कोई भी ना चीज़ें ना बीच बीच में भूलूँ ना, ठीक है। तो इसीलिए मैं बीच बीच में रिवीजन भी कर रहा हूँ। इसलिए मैंने जो आपको गोल शीट दी थी उसमें मैंने आप लोग को ये लोग ये चीज़ ना बोली थी कि भाई आप लोग ना रिवीजन साथ साथ करते रहना। एंड इसीलिए मतलब मैंने ना एक टेलीग्राम पे पोल भी कराया था और उसमें लोगों से पूछा था कि उनका सिलेबस कितना हो गया है, तो मतलब मेजॉरिटी लोग जो है उनके fifty to eighty percent syllabus हो चुका है, मतलब उससे थोड़ा ही नीचे जो थर्टी टू फिफ्टी परसेंट है उसमें भी एक वोट कम था, मतलब वो भी कंपेरेटिवली मान सकते हो कि लोगों का ना thirty to eighty percent syllabus हो चुका है। तो मैं आप लोग से पूछना चाहूँगा कि आप लोग का कितना सिलेबस हो चुका है। मैं अगर आप लोग का कम सिलेबस हुआ है तो आप लोग ज़रूर से कमेंट में बताना, मैं आपको थोड़ा सा टिप्स तो दे ही दूंगा। अब ऑब्वियसली मेरा भी अभी थोड़ा थोड़ा तो रह रहा है यार सिलेबस, बट हाँ मेरा भी मतलब मैं एक्सपेक्ट ये कर रहा हूँ कि मेरा इसी मंथ में ये पूरा सिलेबस हो जाएगा एंड मैं उसके बाद ना क्वेश्चन सॉल्विंग करने वाला हूँ। एंड दोस्तों जैसे कि मैंने प्रॉमिस किया था कि यार फाइव हंड्रेड सब्स के अंदर ना मैं अपना स्टडी लाइफ करने वाला हूँ, जिसके जिसके लिए मतलब आप लोग के साथ उसमें ना पढ़ूंगा मैं, ठीक है, एंड बातचीत भी करूँगा। तो इसीलिए सब्सक्राइब कर देना चैनल को, एक साथ पढ़ेंगे यार फाइव हंड्रेड सब्सक्राइबर में। अगर इस वीडियो के अंदर फाइव हंड्रेड सब्सक्राइबर हो जाते तो मैं डेफिनेटली स्टार्ट कर दूंगा अपना लाइव सेशन नेक्स्ट संडे ही। एंड दोस्तों अभी मैं कर रहा था अपना रैंचो रिवीजन का फ्लैश कार्ड्स, और उसके अंदर मैं ले रहा था अपना केमिस्ट्री जो है उसके पूरे चैप्टर्स का मैं रिवीजन ले रहा था, ठीक है। जो केमिस्ट्री के हमारे चैप्टर्स है उसका मैं एक्टिविटी फाइल का रिवीजन ले रहा था, क्योंकि जो मेरी मिड मिड टर्म्स वाली जो वो थी वीडियो जिसके अंदर मैंने आपको मार्क्स बताए थे, उसके अंदर मैंने आप लोग को ये भी बोला था कि यार जो हमारी एक्टिविटी जो है उसकी वजह से मेरे मार्क्स कट गए थे, कट गए थे, क्योंकि मैं मार्क वैसे भी ना एक्टिविटी जो है वो करके नहीं गया था।
ड्यू टू विच कि मेरे ना मार्क्स कट गए। सो, वो मेरे को प्रॉब्लम ना दे एग्ज़ाम बोर्ड एग्जामिनेशन में, इसलिए मैं अपने रैंचो रिवीजन के फ्लैश कार्ड्स करने लग गया। एंड ये फ्लैश कार्ड सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट इसलिए हो जाता है क्योंकि बोर्ड्स में तीन से चार मंथ ही बचे हैं एंड आप लोग को रिवीजन चाहिए होगा। एंड इस ये जो फ्लैश कार्ड्स है इसके अंदर पूरा images, flow charts and other ways से आपको समझाया गया है, जिससे आप ईजीएस्ट वे में ना जल्दी से फ्लैश कार्ड्स को रिवाइज़ कर सको एंड आप लोग मतलब आराम से इससे रिवाइज़ कर सकते हो। मैं अपना एक्सपीरियंस बताता हूँ कि मैं पाँच मिनट में पूरा एक फ्लैश कार्ड्स कर पा रहा था, तो बहुत अच्छे फ्लैश कार्ड्स है। आप लोग को प्रेफर करूँगा कि आप लोग इसको बाय कर सकते हो। इसकी लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा एंड थोड़े से इमेज भी आपको मतलब ऊपर दिखा देता हूँ कि कैसे कैसे ये फ्लैश कार्ड्स हैं, मतलब इमेजेस एंड फ्लो चार्ट सब कुछ है। सो आप लोग एक बार ज़रूर से ना डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक दे दूंगा, आप चेकआउट कर लेना। एंड यहाँ पर जैसे ना मैं कर रहा था तो मैंने ना केमिस्ट्री का जो चैप्टर वन टू फोर है वो पूरे मैंने फ्लैश कार्ड्स इसके अंदर आपको करके दिखाया है। और यहाँ पर ना मैंने जो थोड़े से बेकार जो टॉपिक्स थे जैसे हमारा लिटमस पेपर वगैरह वो सब मैंने छोड़ दिया क्योंकि मुझे लगा कि यार वो ना मेरे को आते थे तो मैंने इसलिए उनको ना किया नहीं। एंड उसके बाद मैं चला गया मतलब अपने एन सी ई आर टी करने, N C E R T chapter two की पॉलिनोमियल्स की, क्योंकि यार मैं तो वैसे भी मैथ्स बेसिक वाला स्टूडेंट हूँ, आप लोग हो गए मैथ्स स्टैंडर्ड वाले, मतलब मैक्सिमम लोग मैक्सिमम जो लोग हैं वो सारे मैथ्स स्टैंडर्ड वाले ही होंगे। एंड बट मैं तो यार मैथ्स बेसिक वाला हूँ क्योंकि मैं कुछ और स्ट्रीम लेने वाला हूँ जो कि मैं आपको वीडियो में बताऊँगा जब मतलब कुछ समय बाद मैं आपको बताने वाला हूँ कि मैं कौन सी स्ट्रीम लूँगा, ठीक है। सो आप लोग उसके लिए भाई वेट करना। बट हाँ अभी के लिए यार मैंने मैथ्स बेसिक ही चूज़ किया है क्योंकि यार मुझे ना वैसे भी मैथ्स जो है मतलब हार्ड तो नहीं लगता है, बट मैं बोलूँगा कि मैथ्स वैसे भी ऐसा सा सब्जेक्ट है कि उसमें मैं स्कोर तो कर लेता हूँ, देखो दिक्कत उसकी नहीं है, बट जब मैं वो चीज़ ले ही नहीं रहा हूँ पीसीएम तो वाई शुड आई मतलब ऑप्ट फॉर मैथ्स, है ना। तो इसीलिए दिक्कत थी, तो मैंने सोचा कि छोड़ो यार मैथ्स नहीं लेंगे इस बार, मतलब मैथ्स स्टैंडर्ड नहीं लेंगे, बेसिक ही लेंगे, इसलिए मैंने बेसिक मैथ्स चूज़ किया। आप लोगों ने कौन सा मैथ्स मैथ्स चूज़ किया है ज़रूर से आप कमेंट में बताना, मैं सारे कमेंट पढ़ूंगा, ठीक है। एंड यहाँ पर जो पूरी एक्सरसाइज एक्सरसाइज जो थी वो मैंने एकदम शॉर्ट शॉर्ट में की थी, ठीक है। तो एकदम मैंने शॉर्ट में की थी जिसकी वजह से यार आप लोग को दिख भी रहा होगा कि मैंने ज़रा ज़रा से स्टेप में ना पूरा आंसर को ना ख़त्म कर दिया था। क्योंकि यार ये वैसे भी मैं रफ़ में कर रहा था, रफ़ ही था मेरे मेरे हिसाब से ये पूरे रफ़ ही था क्योंकि मुझे इसमें ज़्यादा टाइम भी नहीं लगा करने में, ठीक है। तो इसीलिए मुझे ज़्यादा टाइम भी नहीं लगा, तो मैंने बोला यार छोड़ो यार थोड़े थोड़े स्टेप्स में ही करूँगा, क्योंकि यार मुझे ना पता था कि रफ़ में कर रहा हूँ तो कोई फ़ायदा उतना है नहीं, और ये वैसे भी पॉलिनोमियल बहुत ज़्यादा ईजी एक्सरसाइज। और दोस्तों फिर मैं करने लग गया अपना मेकिंग ऑफ ग्लोबल वर्ल्ड का रिवीजन, क्योंकि यार बोर्ड्स बहुत ज़्यादा पास आने वाले हैं एंड यार रिवीजन तो आप लोग को पता ही इंपॉर्टेंट है, क्योंकि रिवीजन नहीं करोगे तो पहले की चीज़ें भूल जाओगे। एंड मैं यार नहीं चाहता था कि भाई पहले की चीज़ें भूलूँ, मतलब ऑब्वियसली मैंने आगे वाला चैप्टर भी शुरू कर चुका था ना प्रिंट कल्चर वाला, तो इसीलिए मैंने ये वाला रिवीजन स्टार्ट कर दिया। एंड आप लोग को भी यार एक सजेशन दूंगा कि यार आप लोग ना चाहे आगे बढ़ते रहो बट यार रिवीजन ज़रूर से करते रहना यार, वरना पहले के कॉन्सेप्ट आप भूल जाओगे, आगे के कॉन्सेप्ट आप करते रहोगे बट वो भी फिर बाद में भूल जाओगे।